जवाब तो बहुत अच्छी बात है, पचास हज़ार मेंबर हैं, बड़ी खुशी की बात है। लेकिन जब आप बैलेट भेजते हैं, इलेक्शन के दौरान जब आप बैलेट भेजते हैं, सोचिएगा, आप गौर कीजिएगा, तो सिर्फ पैंतालीस हज़ार चार सौ चौंसठ, forty five thousand four hundred sixty four persons को आप बैलेट भेजते हैं। उसके बाद आप बोलते हैं कि अनडिलीवर्ड बैलेट थर्टीन थाउजेंड सिक्सटीन, तेरह हज़ार सोलह जो है आपके अनडिलीवर्ड आ जाते हैं। उसके अलावा जो आप रिसीव करते हैं, प्रॉपर बैलेट आप रिसीव करते हैं पूरे देश से, वो कितना है? Two zero eight zero, two thousand eighty. ये मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये आपका जो इलेक्शन का आपने रिजल्ट डिक्लेयर किया उसका पीडीएफ बोल रहा है। तो आपने 2080 आपने टोटल बैलेट मिल रहा है आपको पूरे देश के पचास हज़ार फिजियोथेरेपिस्टों से। तो क्या आपको लगता है कि आप सच बोल रहे हैं? कहाँ हैं ये लोग? क्यों नहीं वो बैलेट रिसीव हुए? या आपने भेजे ही नहीं? ये भी एक चर्चा का विषय हो सकता है। या भेजे तो कहाँ भेजे? क्योंकि इतना तो नहीं हो सकता कि पैंतालीस हज़ार लोगों को बैलेट भेजा जाए और वापस सिर्फ दो हज़ार लोगों के आए। फिफ्टी परसेंट लोगों ने भी वोट पोल नहीं किया है, जबकि काफ़ी लोगों ने कहा कि आप इलेक्शन को है ऑनलाइन मोड में कराएं, लेकिन आपने उसको एक्सेप्ट नहीं किया। जबकि इस मो-, इस मोड में आपका कैश भी काफ़ी वेस्ट हुआ होगा, इलेक्शन पे एक्सपेंसेस भी हुए होंगे। चलिए और आगे बढ़ते हैं। इसमें भी आपने जब वोट काउंट किया, 2080 आपको वोट टोटल मिला, उसमें जब आपने काउंट किया तो क्या काउंट किया आपने कि 1844 सीईसी को वोट मिला, तमिलनाडु का अलग आपने मेंशन किया हुआ है 731, हरियाणा 59, यूपी 185। सेम इसी में ये तो था वोट काउंट जो वैलिड वोट्स थे, उसके अलावा इनवैलिड वोट थे जिसमें कोई साइन मिसिंग था या कोई और डॉक्यूमेंट नहीं लगाया एज पर IAP आपने जो बोला, उसमें आपने कहा कि जो सीईसी के लिए इनवैलिड वोट थे 238, तमिलनाडु 50, हरियाणा 8, यूपी 22। अब अगर मैं टोटल वैलिड और टोटल इनवैलिड का टोटल करूं तो आप देखिए कि मेरे पास यहाँ वैलिड वोट का जो टोटल है वो है two eight one nine, two thousand eight hundred nineteen, और जो इनवैलिड वोट हैं वो हैं 318, 318। अगर अब इन दोनों का आप टोटल करो तो आप समझ जाइए कि 3000 से ऊपर फिगर चली गई है, जबकि आप बोल रहे हैं कि आपके पास सिर्फ 2080 वोट आए थे, तो ये 3000 से ऊपर क्यों चला गया? चलिए इसको एक दूसरे एंगल से सोचते हैं, क्योंकि मैंने जब इस पर चर्चा चली तो मैंने एक सीनियर से बात करने की कोशिश की और उन्होंने बताया कि जो सीईसी के सामने लिखा हुआ है सिर्फ आप उसको टोटल करें, क्योंकि वोट सारा का सारा वही था। तो सीईसी के सामने जो लिखा है वो लिखा हुआ है टोटल वोट, वोट काउंट जो है 1844, 1844, यानी कि सिर्फ इतनी वोटों ने पूरे देश के भविष्य का निर्धारण कर दिया। 45,000, यहाँ तो आप तो कह रहे हो 50,000, तो 50,000 मेंबर में से सिर्फ 1844 लोगों का वोट वैलिड है और उनका वोट ही पूरे देश के लिए निर्णायक साबित हुआ।
ये कहाँ तक जस्टिफाई है, मुझे सच में समझ नहीं आ रहा है। कोशिश कीजिए अगर आप समझा सकें मुझ जैसे आम से Physiotherapists को, क्योंकि हम समझना चाहते हैं, हम जुड़ना चाहते हैं। नेक्स्ट, आप कह रहे हैं कि इनवैलिड, अब यहाँ 238 इनवैलिड वोट हैं जो सीईसी के सामने लिखा हुआ है। अब एक चीज़ और भी आप सोचिए कि अगर मैं इनको दोनों को टोटल करूं, क्योंकि वैलिड और इनवैलिड को तो टोटल करना पड़ेगा ना, तभी तो टोटल रिसीव्ड वोट आएगा। तो जब मैं इसको टोटल करता हूं तो मेरा आंसर आ रहा है two zero eight two, two thousand eighty two, दो हज़ार बयासी, और आपके पास रिसीव कितना हुआ था 2080। यहां भी दो वोट ज़्यादा हैं श्रीमान, यहां भी दो वोट ज़्यादा हैं। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, आपका ही पीडीएफ जिस पे आपने रिजल्ट अनाउंस किया है वो बोल रहा है। तो अब आप बताएं कि ये इलेक्शन क्या फेयर था, जिसके टोटल में भी मैच नहीं हो रही हैं चीज़ें। अगर सारा टोटल करो तो 3000 से ऊपर फिगर जा रहा है, सिर्फ अगर सीईसी का भी टोटल करो तो आपका फिगर में फिर भी दो की वेरिएशन है, और वो दो को भी इग्नोर कर दो तो टोटल ही वेरिएशन है। 50,000 में से कितने लोगों ने वोट किया?